हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Indian Construction Info चैनल में। आज हम बात करेंगे हमारे भारत देश की पहली Regional Rapid Transit System के बारे में, जिसे RRTS भी कहा जाता है। इसे दिल्ली से गाजियाबाद होते हुए मेरठ तक चलाया जाएगा। आज हम इस कॉरिडोर पर चलने वाले RRTS train के फर्स्ट लुक को देखेंगे और साथ ही इस regional rapid transit system train से जुड़े तमाम ज़रूरी पॉइंट्स को भी डिस्कस करेंगे। इस RRTS train के कोच का डेमो सेट NCRTC द्वारा हाल ही में प्रेजेंट किया गया है और दिल्ली से मेरठ के बीच चलने वाले देश के इस पहली RRTS train का पहला कोच 16 मार्च 2022 को गाजियाबाद में पहुंच चुका है, जिसका ट्रायल काफ़ी जल्द होने की संभावना है। इस प्रोजेक्ट से जुड़े संपूर्ण जानकारी के लिए कृपया इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा मोटिवेशन ज़रूर बढ़ाएं। भारत देश की इस फर्स्ट RRTS corridor project का फाउंडेशन स्टोन या कहें शिलान्यास प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा 8 मार्च 2019 को किया गया था और वर्तमान में इस प्रोजेक्ट का निर्माण कार्य किया जा रहा है। ये RRTS corridor Delhi के सराय काले खां से शुरू होकर new Ashok Nagar, Anand Vihar, Sahibabad, Ghaziabad, Guldhar, Duhai, Muradnagar, Modinagar south, Modinagar north, Meerut south, Shatabdi Nagar, Begumpul होते हुए मेरठ के मोदीपुरम में जाकर समाप्त होती है। बात करें इस कॉरिडोर की लंबाई की तो ये RRTS corridor total 82 kilometres लंबा है। इस RRTS corridor का implementation National Capital Region Transport Corporation द्वारा किया जा रहा है, which is also known as NCRTC। Delhi Ghaziabad Meerut RRTS corridor के प्रोजेक्ट में टोटल 22 स्टेशंस का निर्माण किया जा रहा है और साथ ही 2 डिपो का भी कंस्ट्रक्शन चल रहा है। इस RRTS corridor के सफलतापूर्वक निर्माण के बाद दिल्ली से मेरठ की यात्रा को 60 मिनट से भी कम समय में पूरा किया जा सकेगा। बात करें इस प्रोजेक्ट की लागत की तो इसका एस्टिमेटेड कॉस्ट 30,274 करोड़ रुपीस है। RRTS corridor के अंतर्गत 4 स्टेशंस को अंडरग्राउंड बनाया जा रहा है और बाकी बचे स्टेशंस एलिवेटेड टाइप होंगे। कॉरिडोर को इस प्रकार से डिजाइन किया गया है जिससे RRTS train इस ट्रैक पर 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सके। इस पूरे रूट में स्टैंडर्ड गेज का इस्तेमाल किया जा रहा है। इस Delhi Meerut RRTS project के प्रायोरिटी कॉरिडोर अप्रॉक्स 17 किलोमीटर्स है, जिस पर वर्तमान में काफ़ी तेजी से निर्माण कार्य चल रहा है, जिसका कार्य मार्च 2023 में पूर्ण होने की संभावना है। यह प्रायोरिटी कॉरिडोर का रूट साहिबाबाद से शुरू होकर गाजियाबाद और गुलधर होते हुए दुहाई तक बनाया जा रहा है और दुहाई में ही RRTS train depot का भी निर्माण किया जा रहा है।
अगर इसी गति से काम चलता रहा तो एक वर्ष के अंदर ही हमारे देश में RRTS corridor शुरू हो जाएगा। RRTS train की मैक्सिमम स्पीड 160 किलोमीटर पर आवर होगी और इसकी औसत स्पीड 100 किलोमीटर पर आवर होगी। और चूंकि ये एक SemiHighSpeedTrain है और इसकी तुलना अगर कन्वेंशनल मेट्रो की औसत गति से की जाए तो RRTS train की average speed conventional metro train की स्पीड से लगभग 3 गुना ज़्यादा होती है। इस RRTS corridor के सफलतापूर्वक निर्माण कार्य के बाद दिल्ली और उसके जुड़े 100 से 150 किलोमीटर रेडियस में जितने भी क्षेत्र आते हैं उनकी आपस में कनेक्टिविटी काफ़ी बेहतर और तेज़ हो जाएगी। इस ट्रेन में 2x2 का सीटिंग अरेंजमेंट रखा गया है। इनिशियली इस RRTS train में 6 कोचेज होंगे, जिसे भविष्य में बढ़ाकर 9 कोचेज किया जा सकेगा। इन 6 कोचेज में कुल 407 पैसेंजर सीट्स होंगे, जिसके अलावा इसमें खड़े होकर भी यात्रा करने का अरेंजमेंट डिजाइन किया गया है। एक एस्टिमेशन के मुताबिक 6 कोचेज वाली एक RRTS train में लगभग 1500 पैसेंजर्स एक बार में यात्रा कर सकेंगे। आपको बता दें कि RRTS के इन 6 कोचेज में से एक प्रीमियम कोच बनाया जाएगा, जिसमें आधुनिक तकनीक जैसे कि वाईफाई इत्यादि और काफ़ी अन्य प्रकार की फैसिलिटीज़ प्रदान की जाएगी। इस RRTS के ट्रायल रन के लिए दुहाई डिपो में ही 1 किलोमीटर लंबे और 12 रनिंग ट्रैक बिछाए जाने का काम चल रहा है, जो कि करंटली 90% कंप्लीट हो चुका है और अनुमान है कि अप्रैल 2022 तक यह पूरी तरह से बनकर तैयार हो जाएगा और टेस्टिंग ट्रैक कंप्लीट होने के बाद ही इस पर टेस्ट रन किया जाएगा। RRTS के सभी कोचेज में ऑटोमेटिक डोर्स को इंस्टॉल किया गया है और एक कोच में टोटल 6 ऑटोमेटिक गेट्स होंगे। इसके साथ ही इस ट्रेन की सीट के पास मोबाइल और लैपटॉप के चार्जिंग पॉइंट्स भी इंस्टॉल होंगे। साथ ही स्पेशल कोचेस में वाईफाई की सुविधा होगी। इस ट्रेन में दिव्यांगों का खास ख्याल रखा गया है, जिसके लिए दरवाजे के पास ही व्हील चेयर्स की जगह दी गई है। इस आधुनिक RRTS train के सभी कोचेस CCTV की निगरानी में होंगे। महिलाओं के लिए एक रिजर्व कोच भी दिया जाएगा। RRTS coach की चौड़ाई 3.20 मीटर रखी गई है। यात्रियों के सामान को रखने के लिए इन कोचेस में लगेज रैक की भी व्यवस्था की गई है और साथ ही कोचेस के अंदर स्टेशन इंडिकेटर और अनाउंसमेंट की सुविधा तो होगी ही। खड़े होकर सफर करने वाले यात्रियों के लिए हैंगिंग हैंडल्स के साथ आइल सीट पर सपोर्टिंग हैंडल भी दिया गया है और साथ ही चढ़ने उतरने के लिए गेट पर भी सपोर्टिंग बार दी गई है। ऑटोमेटिक डोर की चौड़ाई 1.4 मीटर्स वाइड रखी गई है, जिससे यात्रियों को काफ़ी सुविधा होगी। खास बात यह है कि इसके सभी कोचेस एयर कंडीशन होंगे और हर कोचेस में एम्बिएंट लाइटनिंग सिस्टम भी इंस्टॉल किया जा रहा है। सबसे अच्छी बात इस ट्रेन की ये है कि इसमें मरीजों को जल्द से जल्द अस्पताल तक पहुंचाने के लिए स्ट्रेचर ले जाने की भी सुविधा की गई है, जिससे इस RRTS train का इस्तेमाल इमरजेंसी या कहें आपातकालीन एम्बुलेंस के तौर पर भी किया जा सकेगा, जिससे सड़क मार्ग की तुलना में हॉस्पिटल जल्दी पहुंचा जा सकेगा। इसके साथ ही RRTS corridor में जितने भी स्टेशंस बन रहे हैं उन सभी में स्ट्रेचर को ले जाने के लिए लिफ्ट को भी इंस्टॉल किया जाएगा।
यह RRTS train सभी प्रकार की एडवांस टेक्नोलॉजी से लैस है और किसी भी प्रकार की दुर्घटना की संभावना को कम करने के लिए हाल ही में लॉन्च किए गए कवच तकनीक का भी उपयोग किया जाएगा। इस ट्रेन की सीट्स की बात करें तो इसमें प्रीमियम क्लास की कुशन सीट्स का इस्तेमाल किया गया है, जिसमें रिक्लाइनिंग का भी ऑप्शन होगा, जिससे आसानी से ये सभी सीट्स पीछे की तरफ झुक जाएंगी, जो कि यात्रियों को काफ़ी आरामदायक सफ़र का अनुभव देगा। साथ ही इसमें प्रीमियम क्लास के फुटरेस्ट भी इंस्टॉल किए गए हैं। इस ट्रेन की विंडोज़ की बात करें तो इसमें सन ब्लाइंड्स का भी इस्तेमाल किया गया है, जिससे यात्रीगण धूप से आसानी से बच पाएंगे। इस सीट्स के पीछे की तरफ मैगजीन होल्डर्स इंस्टॉल किया गया है और साथ ही कोट हुक्स का भी इंस्टॉलेशन किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हमारे देश की इस पहली RRTS train को हैदराबाद में डिज़ाइन किया गया है, वहीं इसकी मैन्युफैक्चरिंग गुजरात के सावली में की गई है। इस Delhi Meerut RRTS project के सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाने पर 6 करोड़ से ज़्यादा लोगों को लाभ मिलेगा। बात करें इस प्रोजेक्ट के कॉन्ट्रैक्टर्स की तो इसमें L&T constructions, APCO Infratech, Afcons infrastructures, DMRC, AISA India private limited, Korea rail road technical corporation, Prime Rail Infra Labs private limited, Systra consulting, Pinnacle Piling India private limited, Continental Piling, KEC, CCECC JV, APCO Infra, CRFC JV, BombardierTransportation that is for rolling stocks, Aegis Rail, SAINECO, Aegis India Consulting Engineering Private Limited, Tandon Consultants, GIS Consortium India Private Limited, CENGRS Geotechnical Private Limited etcetera contractors काम कर रहे हैं। इस दिल्ली से मेरठ के RRTS train corridor का कंप्लीट काम 2025 तक होने की संभावना है। जाते जाते यह भी बता दें कि यह RRTS train corridor project eco friendly होगा, जो कि ज़ीरो एमिशन टेक्नोलॉजी पर काम करेगा। यह train regenerative braking system, high acceleration और डिसेलरेशन मैकेनिज्म में काम करेगा। तो दोस्तों, यह था Delhi to Meerut RRTS rail corridor की कंप्लीट इंफॉर्मेशन। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और comment सेक्शन में अपने विचार ज़रूर व्यक्त करें। धन्यवाद।